तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे SBI यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स के बारे में। और हम देखें तो इस क्वार्टर में जो बैंक है हमारा उसके रिवेन्यू ज़रूर थोड़े से इंक्रीज हुए हैं, लेकिन इस बैंक का प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा जो है वो ड्रॉप हो गया है। अगर हम बात करें इस क्वार्टर के रिजल्ट्स के बारे में तो सबसे पहले हम चेक करते हैं इस बैंक का रिवेन्यू। यहाँ पे देखें तो जून 2022 का जो क्वार्टर एंड हुआ है इसमें बैंक के रिवेन्यू आए हैं 72,676 करोड़ रुपए, जबकि लास्ट जो हमारा मार्च 2022 का क्वार्टर था उसमें बैंक के रिवेन्यू थे 70,733 करोड़ रुपए। उसके साथ साथ अगर हम इसको पिछले साल के जून क्वार्टर से अगर हम कंपेयर करते हैं तो तब इस बैंक के रिवेन्यू थे पैंसठ हज़ार पाँच सौ चौंसठ करोड़ रुपए। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बैंक के रिवेन्यू में तीन परसेंट ग्रोथ आई है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बैंक के रिवेन्यू में ग्यारह परसेंट ग्रोथ आई है, जो कि ठीक ठाक है। इसके अलावा हम अगर बाकी के सारे पैरामीटर्स देखते हैं तो लगभग सारे ही पैरामीटर्स पे बैंक का जो प्रॉफिट है वो हमें कम होता दिखाई दे रहा है। इसके साथ हम बात करें बैंक के अदर इनकम की, तो इस क्वार्टर में बैंक की अदर इनकम आ रही है दो हज़ार तीन सौ बारह करोड़ रुपए, जबकि मार्च दो हज़ार बाईस के क्वार्टर में ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए थी और लास्ट ईयर के जून क्वार्टर में ग्यारह हज़ार आठ सौ तीन करोड़ रुपए थी। यहाँ पे देखें तो बहुत ही ज़्यादा कंपनी की जो अदर इनकम है उसमें गिरावट देख रहे हैं मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी लगभग अस्सी परसेंट गिरावट है और ईयर ऑन ईयर बेस पे भी अदर इनकम में अस्सी परसेंट गिरावट है। उसका बात करें बैंक के प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तो इस क्वार्टर में बैंक का जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो आ रहा है आठ हज़ार तीन सौ साठ करोड़ रुपए, जबकि मार्च दो हज़ार बाईस में बैंक का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था बारह हज़ार चार सौ उनासी करोड़ रुपए। ऐसे ही लास्ट ईयर के जून क्वार्टर में बैंक का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था आठ हज़ार नौ सौ तेईस करोड़ रुपए। यहाँ पे भी देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे बैंक का प्रॉफिट बिफोर टैक्स तैंतीस परसेंट गिरा है और साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ये छः परसेंट कम हुआ है। ऐसी अगर हम बात करें बैंक के नेट प्रॉफिट की, तो इस क्वार्टर का बैंक का नेट प्रॉफिट आ रहा है छः हज़ार अड़सठ करोड़ रुपए, जबकि लास्ट ईयर के क्वार्टर में नौ हज़ार एक सौ चौदह करोड़ रुपए था और लास्ट ईयर के जून क्वार्टर में छः हज़ार पाँच सौ चार करोड़ रुपए था। यहाँ पे भी देखें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की तरह यहाँ पे भी नेट प्रॉफिट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे तैंतीस परसेंट गिरावट आई है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सात परसेंट की गिरावट आई है बैंक के नेट प्रॉफिट में। इसके बाद बात करें बैंक के एनपीएस के बारे में, तो इस क्वार्टर में बैंक का ग्रॉस एनपीए आ रहा है थ्री पॉइंट नाइन वन परसेंट और जबकि लास्ट क्वार्टर में थ्री पॉइंट नाइन सेवन परसेंट था, तो ये लगभग बराबर ही है, बहुत हल्का सा कम हुआ है। लेकिन पिछले साल का जो जून क्वार्टर था उससे अगर हम कंपेयर करें तो पिछले जून क्वार्टर में कंपनी ग्रॉस एनपीए थे फाइव पॉइंट थ्री टू परसेंट और उसके हिसाब से देखें तो यहाँ पे जो ग्रॉस एनपीए बैंक के वो कम हुए हैं।
ऐसे अगर हम बात करें बैंक के नेट एनपीए के, तो नेट एनपीए इस क्वार्टर में बैंक का आ रहा है वन परसेंट, जबकि लास्ट क्वार्टर में भी वन पॉइंट जीरो टू परसेंट था, तो ये भी लगभग बराबर ही है। लेकिन लास्ट ईयर के हम जून क्वार्टर से बैंक के इस बार के एनपीएस कंपेयर करते हैं तो उसमें हमें गिरावट देखने को मिलती है। लास्ट ईयर के जून क्वार्टर में बैंक के एनपीएस आ रहे थे वन पॉइंट सेवन सेवन परसेंट और इस क्वार्टर में ही आ रहे हैं वन परसेंट। यहाँ पे देखें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे लगभग सेम से ही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपनी के नेट एनपीएस में कमी आई है। तो इस तरह से हम देखें तो जैसे आपको बताया कि कंपनी के सिर्फ थोड़े से रिवेन्यू, सॉरी बैंक के जो हैं वो थोड़े से रिवेन्यू बढ़े हुए जरूर दिखाई दे रहे हैं, अदरवाइज बाकी सारी अदर इनकम्स भी कम हुई हैं और साथ साथ कंपनी के सारे ही प्रॉफिट मार्जिन जो है वो भी हमें कम होते दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से आपको रिजल्ट्स के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.